जय हिंद दोस्तों, पूरे वर्ल्ड में crime against women and crime against children बढ़ते जा रहा है और साथ ही उसे ख़त्म करने की आवाज़ भी उतनी ही प्रबल होती जा रही है, जो कि प्रूफ है कि हम जागरूक हैं। बट कुछ ऐसे भी क्राइम्स हैं जिसे हम ट्रेडिशन, कल्चर और रिलीजन के नाम पर कमिट करते जाते हैं। अगर नहीं तो बस म्यूट स्पेक्टेटर बने रहते हैं, क्योंकि हम उसे क्राइम मानते ही नहीं हैं या हमें शर्म आती है पब्लिकली कुछ शब्दों का इस्तेमाल करने में। आप इस वीडियो के टाइटल को देखिए, यह है फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन के बारे में। जी हाँ, मैं ग्लोबली होने वाले औरतों के खतने की बात कर रहा हूँ। तो चलिए मैं यशवंत सिंह और आप अपने इनहिबिशन को साइड में रखते हैं कि कैसे इन शब्दों का इस्तेमाल करें पब्लिकली और इस भयावह सच्चाई को समझते हैं और लोगों के सामने रखते हैं और प्रण लेते हैं कि हम यूथ इस बुराई को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। 6 फरवरी को femalegenitalmutilation के लिए जीरो टॉलरेंस के नाम से इंटरनेशनल डे मनाया जाता है। अब ये इतनी बड़ी बात ये हो रही है, इसके पीछे क्या चीज़ है, ये femalegenitalmutilation है क्या? तो चलिए इसको हम अच्छे से विस्तार में समझते हैं। तो यह है एफजीएम के अंदर कुछ प्रोसीजर्स होते हैं जो कि जानबूझ करके औरतों के जो फीमेल जेनिटल ऑर्गन्स हैं या वजाइना है उसको नॉन मेडिकल रीजन से उसको म्यूटिलेट किया जाता है या उसको इंजर्ड किया जाता है। इसमें औरतों को काफ़ी ज़्यादा फिजिकल और साइकोलॉजिकल पेन होता है। इसमें बहुत सारे हेल्थ रिस्क हैं और डेथ भी हो जाती है। बेहतर तरीके से समझें तो ये वह ये वो प्रोसीजर्स हैं जिसमें कि फीमेल जेनिटेलिया या फिर वेजिना को अल्टर या इंजर्ड किया जाता है नॉन मेडिकल या कल्चरल रीजंस की वजह से, और इसको इंटरनेशनली रिकग्नाइज है कि ये जो चीज़ है, चाहे भले ही ट्रेडिशन के द्वारा ये हो रही हो, कल्चर की वजह से ये हो रहा हो, लेकिन वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स है और औरतों और बच्चियों के हेल्थ और इंटीग्रिटी के बिल्कुल ही खिलाफ है और उसको वाइल-, उसको वायलेट करता है। देन ये एफजीएम होता क्यों है? एफजीएम जो है ये पूरे कई सदियों से जो समाज का पैट्रियार्कल माइंडसेट है, जो कि यह कहता है कि जो वजाइना का कुछ हिस्सा, कुछ पीस शैतान की बोटी है, जो कि वुमेन को इमेंस बहुत ज़्यादा सेक्सुअल प्लेजर देता है, और यह प्लेजर अगर उनको मिलता रहा और इसको नहीं हटाया गया तो औरतें हाथ से बाहर हो जाएंगी और अपने शादी को बर्बाद कर लेंगी और उनकी कम्युनिटी को सेम मतलब शर्म के गर्त में ढकेल देंगी। क्या ऐसा सचमुच है? क्या कोई ऐसी चीज़ जो कि सिर्फ औरतों के लिए लागू होती है, क्या यह मर्दों के लिए नहीं है? और आगे देखते हैं, तो ये एफजीएम जो FEMALE GENITALMUTILATION है, ये कितने तरह के होते हैं? ये चार तरह के होते हैं। पहला है टाइप वन, जिसमें कि पार्शियल या total removal of clitoral glands, जो वजाइना के ऊपर वाले हिस्से को बिल्कुल ही या पार्शियली हटा दिया जाता है। टाइप टू में होता है पार्शियल और total removal of external and visible parts of the clitoris and the inner folds of the vulva. ये और भी ज़्यादा मुश्किल चीज़ होती है जिसमें कि वजाइना के क्लिटरिस को हटा देते हैं और even inner part of the vulva को भी, inner folds of the vulva को भी हटा दिया जाता है काट के। तीसरा है इनफिबुलेशन और narrowing of the vaginal opening through the creation of a covering seal. तीसरे में तो इसको ऐसे समझिए कि औरतों को काफ़ी ज़्यादा इससे प्रॉब्लम हो, हो रही है, लेकिन जो वहाँ का जो पैट्रियार्कल सोसाइटी है वो मेन को प्लेजर देने के लिए ऐसा किया जाता है कि जो वेजाइनल ओपनिंग है उसको और नैरो कर दिया जाता है। टाइप फोर में पिकिंग, पियर्सिंग, इंसाइजिंग, स्क्रैपिंग, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो यह काफ़ी ज़्यादा मतलब देखिए इसमें कितना हेल्थ रिस्क है। अब आगे चलते हैं, एफजीएम को कहाँ पे प्रैक्टिस किया जाता है? तो मैं आपको यह बता दूँ कि यह मतलब जीरो से लेके पंद्रह साल के एज के बच्चों और औरतों के ऊपर ये किया जाता है। ज़्यादातर यह सब सहारन अफ्रीका और अरब के देशों में यह सबसे ज़्यादा होता है, और इवन एशिया में, ईस्टर्न यूरोप में, लैटिन अमेरिका में स्पार्सली कहीं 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 ये बिल्कुल होता ही रहता है। इसके आगे आप जानेंगे कि कुछ ऐसी कंट्री हैं जहाँ पे ये बहुत प्रोमिनेंटली होता है। उन कंट्रीज़ का नाम मैं, मैं आपको बताऊंगा। Burkina Faso, Central African Republic, Chad, Democratic Republic of Congo, Sudan, Egypt, Oman, United Arab Emirates, Iraq, Iran, Georgia, Russian Federation, Colombia and Peru among others. अगर मैं अमोंग अदर्स कहता हूं तो भारत, पाकिस्तान या कुछ ऐसे देश, बांग्लादेश, ये इससे बाहर नहीं है, वो भी इनमें आते हैं। अब आगे देखते हैं, औरतों का एफजीएम जो FEMALE GENITALMUTILATION है, क्या भारत में भी होता है? तो इंडिया में इसको खतना या खफ्स के नाम से जाते हैं। और सिर्फ एक कम्युनिटी है इंडिया में, दाऊदी बोहरा कम्युनिटी, वो इस काम को करती है और बहुत ही सीक्रेटली इसको काम में करती है। और यह जो दाऊदी बोहरा कम्युनिटी है वो शिया मुस्लिमों का इस्माइली ब्रांच का एक सेक्ट है, जो कि गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश और केरला में पाए जाते हैं। अब ये चीज़ वो इतने छुपे तरीके से करते हैं और इनफैक्ट जब इसका 2018 में सर्वे लिया गया तो यह पाया गया कि जितने लोगों पे सर्वे लिया गया है उसमें 75% जो है उनका already FGM FEMALE GENITALMUTILATION या खतना या खब्ज ऑलरेडी हो रखा था। तो और इसके लिए कुछ भी ऑफिशियल डेटा जो है वो गवर्नमेंट के पास नहीं है, और चूंकि ये चीज़ें ओपन में नहीं है इसलिए हमारे इंडिया में एफजीएम को या FEMALE GENITALMUTILATION को रोकने के लिए कोई भी लॉ नहीं है। कितना दुर्भाग्यपूर्ण है ये चीज़।
नेक्स्ट, तो फिर हम इस एफजीएम को या फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन को रोके क्यों? तो आप देखेंगे कि जीरो से लेके पंद्रह साल की बच्चियों के ऊपर यह किया जाता है। एक फिजिकल पेन, साइकोलॉजिकल पेन, उसके बाद से पूरे ज़िंदगी भर उनको एक ट्रॉमा झेलना पड़ता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि ये पैट्रियार्कल सोसाइटी के द्वारा चीज़ दी गई है, या फिर औरतों को एक बस यूज़ करने की कमोडिटी ये समझा जाता है, या फिर मैन को ज़्यादा से ज़्यादा प्लेजर मिले इसके लिए ऐसा किया जाता है। कितनी घिनौनी और शर्म की बात है। इवन उसके द्वारा उनको कई सारे आफ्टर जो है साइकोलॉजिकल या फिजिकल कई सारी डिजीज़ हो जाती हैं। तो चलिए इसके बारे में हम थोड़ा और जानेंगे। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार ग्लोबली 200 मिलियन गर्ल्स, 200 मिलियन गर्ल्स आप समझ सकते हैं, 2 अरब लड़कियां और औरतें पूरे ग्लोब में एफजीएम से, फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन से सफ़र कर रही हैं पूरे 30 कंट्रीज में। और जो औरतें इससे सफ़र कर रही हैं या बच्चियां जो इससे सफ़र कर रही हैं, उनके ऊपर ट्रीटमेंट का कॉस्ट 2018 में 27 कंट्री के बीच में इसको निकाला गया है। डब्ल्यू एच ओ की ये रिपोर्ट है, 1.4 बिलियन डॉलर है और यह 2047 तक 2.3 बिलियन डॉलर जो है बढ़ करके हो सकता है। मतलब कि अगर इसको नहीं रोका गया तो ये इसी तरह से बढ़ता रहेगा और जिस क्राइम अगेंस्ट वुमेन की, क्राइम अगेंस्ट चिल्ड्रन को रोकने की हम बातें करते हैं और इसके ऊपर हम बिल्कुल आवाज़ भी नहीं उठाते हैं, तो ये बहुत ही बुरी बात है। क्योंकि अगर हम आवाज़ नहीं उठाते तो या तो इसे हम समझ ही नहीं रहे हैं कि ये क्राइम है, या फिर ट्रेडिशनली किसी चीज़ को अगर कोई चीज़ बुरी रही है तो उसको बिल्कुल ही जाना चाहिए। तो हम सारे यूथ मिल करके इस चीज़ को जहाँ पे भी हो, अगर हमारे आसपास ये चीज़ें होती हैं तो हम आवाज़ उठाएं और इसको बिल्कुल ही रोका जाना चाहिए। I hope कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर करें और अगर अभी तक आपने royalseducation को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो अपडेट आपको फटाफट मिल जाए। Thank you, have a nice day.